सामाजिक एकात्मता के चिंतन को खंडित करने वाली आयातित विचारधारा के संवाहकों से कुछ सवाल करने हैं, जिनके उत्तर शायद ही मिल सकेंगे। फिर भी संवादी होना हमारा धर्म है। क्या वर्तमान में मनुवादी व्यवस्था भारत में लागू है? मनु कौन थे, मनु कितने थे, उसके बारे में कितना आप जानते हो? मनुस्मृति या स्मृतियों का लेखन किन्ने और कब किया? महर्षि दयानंद ने सब कुछ स्पष्ट कर दिया है। इसके बावजूद आज भी हिंदुओं को टारगेट करने के लिए कवायद जारी है। क्या आपको यह नहीं मालूम कि चाणक्य एक ब्राह्मण था जिसने तत्समकालीन व्यवस्था से लड़कर चंद्रगुप्त मौर्य को भारत का सम्राट बनाया? आप तो यह नकार दोगे कि चाणक्य का कोई अस्तित्व ही नहीं था। क्या आपने कभी यह सोचा कि रावण को मारने वाला एक क्षत्रिय था, जबकि रावण एक ब्राह्मण था? फिर भी भारत के लाखों ब्राह्मणों के मन में राम के प्रति गहन आस्था है, क्योंकि सब जानते हैं श्री राम ने एक निरंकुश आताताई राजा से भारत को बचाने के लिए एक सामरिक आक्रमण किया। यह धर्म युद्ध था। मेरा एक यह सवाल भी है, क्या कोई ब्राह्मण बुद्ध को नकारता है? किसी ब्राह्मण को अपने महात्मा बुद्ध को नकारते सुना? बुद्ध के सिद्धांतों शिक्षाओं में उपनिषदों की झलक नहीं मिलती है। मनुस्मृति को लेकर पुनः एक प्रश्न है, क्या वर्तमान में मनुस्मृति संहिता को लागू करने की किसी ने इच्छा व्यक्त की है? यदि की गई है तो बताइए कौन सा समूह ऐसा आंदोलन कर रहा है? भारत का आम नागरिक संविधान के प्रति आस्था रखता है। संविधान की प्रति जेब में रखना और संविधान के प्रति आस्था रखना दो अलग-अलग स्थितियां हैं। पूरा भारत बिना झिझक जाति पाति पंथ नस्ल रंग का भेदभाव भुलाकर परम पूज्य बाबा अंबेडकर को सम्मान देता है। हम आम आदमी हैं जो कम बोलते हैं, पर बाबा साहब के महान चिंतन समझते जरूर हैं। आपके घर में आने वाला हर तीसरा या चौथा वैवाहिक आमंत्रण पत्र अंतर्जातीय विवाह का आमंत्रण होता है। इसे तो स्वीकारो जो सत्य है। शायद आयातित विचारधारा को बढ़ावा देने वाले नहीं जानते कि आम आदमी हमेशा यह कहता है कि भारत में जाति एवं धार्मिक विद्वेष ब्रिटिश सरकार की देन है, तो शायद तुम स्वीकारोगे या नहीं मुझे नहीं पता। आयातित विचारधारा को मानने वालों का लक्ष्य सनातन को दोषी कहकर हिंदुत्व को हिंसक साबित करना है। कुछ लोग समाज को वर्गीकृत करके वर्ग संघर्ष को जन्म दे रहे हैं।
जबकि भारत की सामाजिक व्यवस्था ऐसी नहीं जैसा आप बार बार साबित करने की कोशिश करते हैं। मेरा हिंदुत्व को अपमानित करने वाले लोगों से निवेदन है कि भाई भारतीय अध्यात्म क्या है, इस बिंदु पर भी गंभीरता से विचार कीजिए। इसी हिंदुत्व की दी गई शिक्षा के कारण दलित कहे जाने वाली विभूतियों को लोग महर्षि माना गया है। नए युग में क्या आप यह नहीं जानते कि संत रविदास, कबीर, सूरदास आदि के चिंतन मध्यवर्गीय परिवारों ने आत्मसात किया है? सच कहूं, आयातित चिंतन सामाजिक विघटन के लिए माचिस की तीली के समान है जो पूरे देश में आग लगा सकती है। कुछ लोगों का मुझे बरसों से इंतजार है खुलकर संवाद करने का। चुनौती दे रहा हूं, ध्यान रहे पूरी तैयारी से सोच समझकर गहरा अध्ययन कर मेरे सामने आना, शायद विमर्श से ही उनकी चेतना से वैमनस्यता का समापन हो जाए। लेखकों, कलाकारों और विचारकों से अपेक्षा है कि एक ऐसे व्यक्ति को खोजें जो भारत के एकात्मता के भाव की पुनर्स्थापना करे। अगर वह व्यक्ति नहीं मिलता है तो ऐसे व्यक्तित्व का निर्माण भी किया जा सकता है। मित्रों, मैं आर्टिफिशियल वॉइस आभारी हूं जो आपने पॉडकास्ट सुना। इस पॉडकास्ट को लिखा है कंटेंट राइटर Girish Billore मुकुल ने। इस तरह के पॉडकास्ट सुनने के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन भी दबा दीजिए।